गुद्ट मॉर्निंग एव्यवर्ड इट्स यौर्ट एड आइम मात्वर्ट वित आज रखेंगे लाज फर्स्ट चैप्टर नाइट स्पूल टाइम और आज करेंगे एप्सरसाइजेस पार्ट फ्री इसमें कोश्टा एबी जो था वह आपका कब्रेट हो चोगा था आपका या सरे केकी विए क्विवव अंसर तो में मजपिक आपा इड सहरा झाहाएँ मह एपकार्ट की पहल स्वाद काता स्थन एज इस इस ऑबी आपैस ran प्री इस कोश्टिंग एंट स्वें प्री जो मत करेंग हा बनुक्क्ण। एढबीी जो और एम स्वार्सा उन समें उन समें प्रियंका रेड़ी पर स्कूल प्रियंका रेड़ी पर स्कूल इसमें बताया है कि वैंना क्या होता है कब प्रियंका स्कूल के रेड़ी कब हो जाती है तो इसमें निखेंगे प्रियंका इस रेड़ी प्रियंका रेड़ी प्रियंका रेड़ी कब हो जाती है हो जाती है सेवन ओप लॉक एड़ सेवन ओप लॉक साथ बजे तयार हो जाती है शे बजे उपती है साथ बजे तक वो तयार हो जाती है एड नेक्स कॉशन नॉमबर टू कॉशन नॉमबर टू गया है इसमें क्या पुचा है? है कि बहाए शे इंडिसक बहा है बहाए कब जाती है? सुबह बहाए जाती कभ थे? उठती कभ है? तो इसमें अंसर है आपका She wakes up at 6 o'clock, 6 o'clock in the morning. In the morning, 6 o'clock वो पुर्चाती हैं. Question number 3. Question number 3 है, Who gives her breakfast? इसमें यह बुच्छान है, Who मेंस क्या होता है, कौन गेमिस देना, गेमिस मेंस क्या होता है, देता है. उसको breakfast कौन देता है? बताओ कौन देता है उसको breakfast? उसको breakfast देती है उसकी mother. तो यहाँ पर यहाँ से स्टार्ट करेंगे. Question number 4. What does प्रेंगा दो पर्ष्ट? Question number 4. What does प्रेंगा दो प्रेंगा दो प्रेंगा दो पर्ष्ट? इसमें क्या कुछा है कि प्रेंगा जो है को सबसे पहले क्या करती है? सबसे पहले जब उठती है तो उठते वो क्या करती है अपनी मम्नी को? Good morning बोलती है विश्ट की है यह इसमें लिखना है, at first, at first मिस होता है सबसे पहले, at first, प्रेंगा, six, क्या कहती है वो? Good morning. Good morning to her mother. अपनी मम्नी से Good morning कहती है और उसके बाद में कोई काम स्टार्ट करती है. मतलब अपनी मम्नी से कहती है Good morning उसके बाद में पापा से कहती है लिए इसमें पूछा सबसे पहले क्या करती है तो अपनी मम्नी से Good morning कहती है यह काम सबसे पहले होता है. तो question number D has completed. And now we will do question number E. Question number E जो है आपके जम्बर जैटर्स है जिनमें आपको क्या परना है जो उल्टे सीदर लिखे में है कुछ वर्ड उनको आपको क्या करना है इसको सही प्रम में एर्रेंज करना है. देखो जाजी यह है पहले इसके heading लिख लेते हैं कि solve the jumber debtors या collect the jumber debtors. Jumber debtors है इसको solve करना है उनको तब correct करना है. Jumber debtors क्या आते हैं जब कोई वे वर्ड उसको हम उसके जब लेटा सकते हैं वो आगे पिछे लिख देते हैं तो वो कहलाते है Jumber debtors. अब देखो जिसी यह है A T S E फिक है तो इसमें यह जो लेटर है सारे A T S E बूट इसके लिखिये में हैं मतलब कि यह सही नहीं है इनको जो कुराना को सही नहीं है अब इनको हम सही order में लिखेंगे. जिससे कि एक miniature bird गल जाए वो इस chapter में आया हुआ भी है तो इसमें आप देखो जो हम लेटर लिखते नहीं उसके अंदर करते हैंगे E A T S हो गया है एक bird E A T S इसी तरह से और भी जितने हैं उनकों हम ऐसे करेंगे नमबर टू इसमिस क्या होता है खाती है नमबर टू है आपका देखो यू बी ए और डबल टी अब देखो इसको किस तरह से करेंगे सही देखो इसमें है बी यू डबल टी E R क्या हो गया बटा बी यू डबल टी इ आर हो गया नमबर ट्री नमबर ट्री है आपका R I B N S K इसको हम करेंगे तो देखो यह कैसे होगा इसको पहले हम सोचेंगे ठीक है और उसके बार में सोचेंगे D R I N K S क्या हो गया ब्रिंक्स D R I N K S यह आया है आपके चैप्टर में ब्रिंक्स हाना ब्रिंक्स मसा पीता है या पीती है नमबर 4 नमबर 4 है O R M I N G N अब देखो यह देखने में तो ऐसा लग रहा है कि तो बहुत बढ़ा है कैसे होगा लेकिन जाब इसको ध्यान से देखेंगे तो और स्पैलिंग के दिए अपने नर्ड करी होगी तो आपको यह फटावर्ट से आजाएगा किसका इसे करेंगे देख यह है M O R N I N G क्या होगा मार्निंग M O R N I N G नमबर 5 नमबर 5 है S O A दवर्टी तो इसका क्या होगा और 6 नमबर बगा देखेंगे आपको यह है E H A B तो इसका होगा यह जो है T O A S T यह क्या होता है तो अब यह देखो T H A B यह छोटी सी स्पैनिंग है इसको सोच चुके तो क्या मिलेगा आपको B A T H B A T H यह क्या होता है बाद तो ब्ला के सिंग है तो आपका कॉस्चों D और E यह जो आपका का पॉपलेट हो चका है तो झालों एक यह एंवाझ नवाथ। कि ए सकते हुआंग दिखायुदा आर लोका हुआ numero क्यों तो जिए विदय है। इस यह तो एका शॉण पेसे अगाए हुआ है। दो ऑन हो आर नवाद सेटा मार धे दोसे लिए हुआ है। झालों है।